हेलो इब्रूट है अब सब कावज और आगर के अपने चैनल में तो आज की बिडूड़ी मैं बात करूँगा सपोर्टिंग इश्टाफ बहुत से कमेंड आते हैं कि सपोर्टिंग इस्टाफ क्या चीजे तो सबसे पहले मैं supporting staff के बारे मैं थोड़ा बताऊँगा कि यह मतलब क्या होता है इसका क्या काम है फिर उसके बाद बताऊँगा कि इसमें mainly कौन कौन सी trade आती है ठीक है उस बारे में बात करो दोस्तों चैनल पर नहीं हो तो subscribe जरू करना question हो please comment करना और आपके एक subscribe करने से हमें काफी अच्छा लगता है ठीक है दोस्तों please subscribe कर लिया करो क्योंकि अभी भी काफी इंडियन आर्मी है जहां जातर mainly जीडी वाले है ठीक है तो इस supporting staff का काम क्या है तुमको support करना ठीक है अगर आपको क्योंकि जीडी का बंदा खाना नहीं मनाएगा तो उससे support करने के लिए खाना मनाने वाला cook होगा ठीक है वासर मेन होगा तो यह होते हैं supporting staff अब इंडियन इस time जाब तर कितना चार ट्रेड आता है दो चार ट्रेड के बारे बताऊँगा पहला है दोस्त आपका painter ठीक है बढ़ जो मैंने ER बताया वो tailor होता है ये अपने trade का काम नहीं करते हैं इनको training मिलती है बढ़ trade का काम नहीं करते हैं क्यों कि आज कर इंट्फेंट्री में ऑल्रेडी civil वाले जो tailor master होते हैं वो रहते हैं तो मैं कहूँगा कि जो ER होते हैं और जो tailor होते हैं जातर जीड़ी कई काम करते हैं अगर इन जरूत पड़ जाए बहुत से लोग होते हैं बहुत ज्यादा नफ्री होती है तो उनको थोड़ा सपोर्ट करने के लिए जरूद बनाया था ठीक है दो बैसे यह होता है तो सपोर्टिंग इस्टाफ तो दोस्तों उमीद करता हूँ कि आपको वीडियो समझ में आई होगी अगर फिर भी कोई क्वेशन हो तो प्रीज कमेंट दोस्तों जरू करना ठीक है और चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लेना ठीक है और हो सकता है भरती आने वाली हो तो उसके लिए अपने आपको पहले से तयार रखो अपने रिटन एक जम अपना फिजीकल तयार रखो खीके दोस्तों जय हिंद जय भारत